सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है शाराब पीना सेहत के लिए हानी का मुझे प्रेक अप करना है पता है क्यूं क्यूंकि तुम साइक हो मुझे अकेला छोड़ दो मैं नहीं कर सकता तुम से प्यार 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 हो शो शो और पसी हो जो गया वार कर दो बाए दो खो जो हो सबस्क्राइब में कर ऑष कंद कर दो कि अबस्सके जिए कि अबस्कि दो … कि अबस्क tea बाइया, देखा आप देवा क्या कर रहा है? रहे, क्या साबित करना चाहते हो? समझ मेरे याता क्या? मैं इससे और प्यार नहीं कर सकता अगर मेरी बेटी को इससे प्यार नहीं होता तो अब तक ये यहां सिंदा ख़णा नहीं होता Boys, let's get him झाल झाल पिंज़ विपड़काँ कर दो भीद़काँ हुओआँ़ब वहुआब लुचर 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 जानु का ब्रेक अप और जानु के डैड यहां पर है लाइफ फाइट सीन चल रहा है तो पर से ब्रेक अप किया वो सच में किसी काम का नहीं है मुझे पहले सी पता था तू महा मत रुको चलो जल्दे निकलो वहां से ओके माया ठीक है मैं अभी निकलता हूं ठीक डाली तू अजया जाएगा तू पागल है क्या एसा बोलना पड़ता है राम रुक जाएगा रूट जो बीच में मता आओ राम चोड़ना थो क्यो बीच में आ रहा है मैं उसे प्यार करू या ना करूं यही वह मेरी पेटी है तो वाट एज है गाईस अलो प्लोट सैपलिंग यह मेरी पेटी तुझसे प्यार करती इसने सब भुरा के तो जहां बोला और आप तू कहता है कि अब तूसे प्यार नहीं करता है सो बार काऊंगा नहीं करता प्या तुम जो कर सक्यों कर लो एए एए मेरी बेटी के बद्वाव से तु अभी पाच नहीं पाएगा इस ना इस ना बिएटी से प्यार करते हो इसने जगडा नहीं कर रहे हैं बताओ के तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है आप बताईए आखिर प्रॉब्लम क्या है वो देखिए वहाँ उपर वही है प्रॉब्लम देख तो ऐसा रहा कि उसे ज्यादा प्रॉब्लम है और आप कहते हो कि वो प्रॉब्लम है भई क्या है तुम्हारी प्रॉब्लम हलो चाहूं तो तुम सब को एरेस्ट कर सकता हूं हम स कुछ बोलो जो समझ भे हैं मेरे भाई इस लड़की का नाम जानू है जब पहली बार इसे देखा तभी इससे प्यार हो गया झाल कर भी video बोलो जो मैं। को ऊज इस के अख़ा स्ब्सक्राइना क्यां डालू। बेस्त आफ भाई में ही मर एक्स्तिक अख़ा सविक। यूथ अहाँ, अच्पे किनिधर शाचु! क्या में फूलिया सक्थे यो फ्लीज? नच्टे, है क्या है, इतना अज़ें लड़की को ढूड़ना है, और तुझे ये बहुत आसान लगता है, क्यों? 界 राम, इस इड़निय, लुक अर मॉद्राइण इसान लड़की नहीं, अगर भाई नेतनी लड़कीा है तो इस एरिया में कितनी होगी सोचो, और इस शहर में कितनी होगी सब्सक् trapped,heey. मुझे बागी लड़कियों में कोई इंटरेस्स नहीं है मुझे सिर्फ उस लड़की में इंटरेस्ट है अगर भाई ने तयकर लिया है जर लेट स्टार्ट असर्च वहु मुझे कॉली जाना पर्फेसन्द क्या है? संजय है ना? संजय है ना? क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है? romance हाँ? मेरी लाइफ में यह मुझे पहले बोलेगा क्या मैं उससे पहले बोलूँगी? क्या वो मेरा दीवाना होगा? यह मै् उसकी दीवानी हो जाऊंगी? यह सब क्या होगा याँ? अगर दुम चानती हो कि ऐसा ही हो, तो वहाँ देखो. बोईस! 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 उन सभी में से किसी एग को सिलेक्ट कर लो पे लाइफ सेट हो जाएगी. या कॉलेज है या? गर्स कॉलेज में दो साल मेने वेस्ट कर दिया हूं. अरे उसको देखो यार, बुखली, बुखली, मुखली, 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 जाके उसे दोस्तिक यार, या, सी यू, बाइ-बाइ हाई, आइम जानू, आइम महेश, तुम्हारा सब्चेक्ट कॉन सा है? पजिक्स, ओ, जस्मिस्ट, और आप? हाँ, केमिस्ट्री, थर्ड यर, इसी साल एडमीशन लिया है, तुमने इन्हे इतना अट्रेक्टिव कैसी बनाया? मैं रोज जिम जो जाता हूँ, जिम जाने से गाल अट्रेक्टिव हो जाते हैं, हो, मेरे गाल, थैंक्स, सब्जेक्ट अलग है, तो क्या हुआ, विल केप इन तच, यहाँ शिर, तुमारा झाल सकता है, जानो आख हो, मुझे लाइन जोकी बोहती है कुंसा यह उन्हें जोक कंसा जोके तुमने लाइन यह नौपार्स ने लइन जोकल जह का है क् wastewater मूंने, वो राइन ऎंड जोक今 सोना यान नहीं तो कभी नहीं थे और अन यह जानुक में जानुक ऐसे रिखना किता क्यूट है ना उसका नाम राज और वो गॉल्स प्लेटर है आया आम राजिश है तुम गॉल्स प्लेयर हो यह वो लडगी अमने मिलने वाली नौ अ किया कहा भे अरे कब तक उसे डूड़ेंगे यह निगा जब तक वो मिलने जाती तब इचे बेटा सेम राजुश राजुश ने मेसेज किया वह मुझ से संटे को मिलना जोता है क्या बात हुआ रिप्लाइ करो रिप्लाइ करो सेम है बोलों से तेरी लाइस निकल परी यार पत्सवत कर दें है यहां रजसा राजुश निया जों पूरा नहीं है तो तुम्हें तीनों के साथ डेट पर जाने वाली है अब मुझे क्या करना जाये? इस नो मुझे ताने जुडना चल यह सोचता हूं जब उससे मिलोंगा तो कितना मजा एगा कितना एक्साइटिंग होगा, माइ गॉड। हेलो, एक्स्जूज में बॉइस, यहाँ आजाओ जल्दी हेई अच्छा प्लीज हमारी एक हैट कर दो पर्स भूल गई, बिल पे करना है यह बिल का प्रॉब्लम ने, दिल का प्रॉब्लम है इन चिट्स में से एक चिट निकालो, यह है क्या, इससे कहो जल्दी से निकाले, जल्दी से निकालो ला, अरे कोई बिना मननत प्रसाद चढ़ाए तो मननत पूरी नहीं होती, वैसे ही, मुझे बताओ चिट में क्या है, उसके बाद निकालता हूँ, यह मैं सब समझाती हूँ यह है मेरी फ्रेंट जाने, इसे प्रपोजल मिला है तीन लड़कों से, प्रपोजल तीन लड़कों से, और वो भी एक साथ, गेम ओवर भाई, यहां तेरी डालने कलेगी, चल जल, चल ना, कहीं और रेकर, रुको, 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 अच्छा, प्रॉब्लम क्या है, प्रॉ तो मुझे क्या करना है, इन चित में से एक लड़के का नाम निकालना है, यहां मुझे और इत्तजार नहीं होता हूं, गोल्डन हैंड, हमारी फ्रेंड की लाइफ सेट हो जाएगी, जल्दी, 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 इस गेम को मैं भी जॉइन करना चाहता हूं, डॉंट वरी, तुम्हें ग्रेट लवर मिल जाएगा, साम, अच्छा नहीं लगेगा कि मैं अपना ही नाम खोद उठाऊँ, कम, चूस, थाएगेगे, आग Кinea लुए, जल्दी, आपना है, कम, कृई जल्दी, इस पना हान Vince, ऑसे खोल कर बताना, रूस द्सली का हुँ मैं सुना नहीं देता क्या किसके ख्याले में खोई हुए हो एक खुबसूरत लड़की के सिद्नी में फर्स टाइम इतनी भोली लड़की दिखी है मुझे मैं उससे बहुत प्यार करता हूं मुझसे जिक्र नहीं करो तो बहतर होगा मुझे नहीं पसद कॉफी थांक कहता है उन्ने से मतलब होना चाहिए फिर फोटोग्राफर बनना चाहता था क्या कर रहा है वाइल लाइफ फोटोग्राफी जवाब देता है हमें फोटो से मतलब होना चाहिए पेंटर बनना चाहता था कर क्या रहा है ग्रैफिटी कहता है क्रियेटिविटी से मतलब होना च तुम्हारे साथ मजाग कर रहा है तुम जाओ अंदर जाओ अपना काम कर तुम जाओ पेपर लेने के भाहने किया कब तक डर डर के जिएंगे जीजाजी डूंट साक्रिफाइस एनिधिंग फो एनिबड़ी सिगरेट पीनी है तो पी लीजे लीजे तुम जिसे प्यार करते हो वो शाए तुम्हारा इंतजार कर रही होगी जाओ और मुझे बख्षो इसने तो आज मुझे भासाई दिया था अब कहा हो तुम लोग यार जिल्दी आजाओ इम वेटिंग यह तुम मुझे चाहते क्या हो हां या जाती हो मुझे जोज गोज की किस किसे मैं परेशान होग मैं चच कह रहा हो किल में एक भीजिन स में थीति मैं जूट है जोड़ाँ मुझे शुट है इस मुझे लेढ़ाच करो हुझे है रो जाकbstार सिर्फ-जा मा यह परेरी आजरी het इतना क्या सोच्री अब ओपन भी कर ले ओके बच्पन वाला तरीक आपना आते हैं दोनों में से एक उंगले परो आपन कर लो जानू तुमने देखा मेरा नाम है या नहीं सोचा था मेरी लॉफ स्टोरी में विलन नहीं होगा देखो आगया ही चॉकलेट हालो हाई मेरी जान चिट में मेरा नाम है या नहीं हाई तुम डर पोखो मैं क्यों डरूंगी तुमें डर लगता है कि कहीं मेरा नाम ना निकला ऐसी बात है तो यह लो मेरा नाम हो तो मुझे प्यार करोगी किसी और का नाम हो तो मिस्स कर जाओगी तुम डर पोखो यह यह अजिए ठेंटर देख चुकी हूं उसमे तुम्हारा नाम नहीं है। मुझे परिशान किया तो पप्पी यह पपी कौन है पप्पी यह तो पालतू नाम लगता है येस जानू के लिए मैं पालतू ही हूँ नाइस मीटिंग यू रुको लव है यह आई लव लव स्टोरीज थैंक यू गो पपी हाथ छोड़ेंगे फिर उसे पकड़ोगे कोशिश करूंगा आई विश यू आल दे बेस्ट थैंक यू किसना इडिटेटिंग है अजय ड्याडी ने तुमपर और पप्पी अंकल पर भरोसा करके इस पार्टी के सिम्मिदारी दिये ध्यान रखना कोई भी इस्ट्रेंजर अंदर ना आने पाए ओके ओके आज अज झालतों कि अपसेट होगी आल टेल यू लेटर है तो यहां मेरे पेरंस की बेरिंग अनिवर्स्ति की पार्टी चल रही है अगर अगर मुझे दिस्ट अब किया है यह तुम्हारे पेरंस हैं आ इनवीश कर दाम दो कि officials कोड़ाइटोलेशेट। इनकी यूहाल मैरेज्चाए पिंकी लुग स्टेरी सुनक रही तो उमर्ना इन-अप्र एकी Selim धश्ट वन है न मीद्थी विए अंटी पपीजी का दिल भंट लड़की देखने के बाहाने गया और जैसे ही इनों स्माइल की मैं तो अपना दिल हार बेठा लवेट फर्स्माइल फिर वो इनने लेके चले गए तो इने देखने के बहाने मैं भी अंदर चला गया वा इनकी फ्रेंड्स भी थी और मुझी स्माइल दे रही थी तोड़ी दे मैंने आई लवी लिखके चावल के डिबे में चुपा के रख दिया और दूर से चुप-चुप के देख रहा था मैं शुक लगा कैसे शॉक अंकल वो इनसे पेले इनकी माने पड़ लिया उसके पात क्या हुआ हो ना क्या था पच्चेश साथ से शादी शुदा हैं अंकल अंकी लव स्टोरी की बिगन सूपर्ब लेकिन अंकल आज अपने प्यार का हिजार कैसे करेंगे चलो भी तुम्हारी प्राग्लम कैं अल्रिडी कह चुकिया चिट में थमारा नाम सुनो जानू उस चिट में में नाम Almost. मैंने तुम्हारा नाम लेक दिढ है अपने दिल पर स पंदे में क्या गट्स है, fantastic! क्या काक गट्स है? पता नहीं तुमने इसमें क्या देखा पप्पी? कल में अपने गट्स दिखा कर इसके इफसन बट्स मिटा दूगे. बताती हूं. प्यार के शुरुवात लगाई से होती. हाँ, जानू, हलो पपी, आज यहाँ कैसे? यह वर्निंग देने आई है. आइम स्टीडियूस. वर्निंग बाद में देना, यहाँ, पहले ही यह देखा, मेरी नई पेइंटिंग, आज ही बनाई है. कैसी है? ठीक-ठाक है, लेकिन तुम्हारा स्टाइल ठीक नहीं. क्यों? क्या बुरा ही है? तुम इस तरह मेरे पीछे क्यों पड़ गए है? प्यार करता हूं इसलिए, पॉइंट तो है. क्या पपी, मैं इसके बारे में जानती क्या हूं, जो से प्यार करूं, आप? तो बोलो, क्या जाना चाहती हो? गॉल्फ खेल सकते हो? गॉल्फ? क्रिकेट, 2020. टेस्ट मैच बोरिंग लगती है. लाइन जोक्स आती हैं तुम्हें? लाइन के जोक्स? गाल भी सॉफ्ट नहीं है, कोई खुबी नहीं. तुम्हें ऐसा क्या है, जो मैं तुमसे प्यार करूँ? ग्राफिटी. मैं ग्राफिटी कर सकता हूँ. पपी, ग्राफिटी कोई ग्रेट काम है क्या? इंडिया में करोगे तो लोग कूल या हैपनिंग समझेंगे, लेकिन हर जेगे नहीं. आस्ट्रेलिया में बहुत प्राब्लम है, ग्राफिटी को क्राइम माना जाता है, हाँ. क्राइम है? फण. फण है? या? फण है या क्राइम? भागो, भागो, पुलिस आगई है, मैं भी निकलता हूँ, अरे पाप्रे. बलाना मेफैंगे करेज़के करेंगे मेंगे करेंगे करेज़के करेंगे हो! क्यों आपकछकिती को राफिटी करेंगे करेंगे करेंगे. करे जो चल्सक्तर खाभी बहाँ पाहा. वो देहल आए यू यह सब तुम्हारी वज़े से हुआ अब मुझे बचाओ गॉल्फ पसंद है लाइन जोक्स भी पसंद है लेकिन क्या फाइट पसंद है फाइट और मुझे क्या तुम्हें फाइट करना पसंद है यह भी कोई सवाल है हुआ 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 झाल को झाल तुम तो सच में फाइट काने लगे जनो पसमाला कर दो कर दो कर दो का रान सब्सक्राव कि यहाँ क्या फाइट करते हो यह तैक्स काम नहीं चलेगा और भी कुछ चाहिए मतलब कल मेरे साथ घूमने चलोगी ता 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 I've been married long time ago यह क्या तुमने तो कहा था वह विलेन है पहले विलेन लगता था लेकिन अब विलेन नहीं ही एरो है वेडिरी कम फ्रॉम वेडिरी को वेडिरी को मगर संतोष राजेश महेश क्या वह फाइट कर सकते हैं वह आ गया तुम बहुत खुब शूरत लग रही हो हां थैंक यू थैंक यू पता है आज मैंने मेकप भी नहीं किया नाचरल ब्यूटी वाव वाव आई लाव लाव स्टोरीज राम हम लोग कहां जा रहे हैं सुप्राइष delight सुप्राइष एफ रहरा है लोग अ क्या क्यूत लव स्ोरीज रहे हो नाच वेदर है क्या करो वाव यूटफुल अःट्स प्यूटफूल चलो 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 यूढो रोकけ यसे व्यूपने को कुछ कुछ होता है पापी तुम यहां क्या कर रहे हो अब हम क्या करेंगे शांत हो जाओ उचला किया कि बाओ नी जाने वाली मुझे डर लग रहा है नहीं के अ इक्सक्यूस ए क्या हुआ है और उप जोगिंद्ध ना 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 डियां लाइन जोक्स बहुत सुने, लाइन को करीब से देखो, देखो, घबराओ मत, देख रहीं, देख रहीं, मुझे डुन लग रहा है, और अज की बात लो लाइन जोक्स, जुए के जोक्स से काम चलाएंगे, वाँ ये किस तरह की लव स्ट्डूरी है? मैं फूछ रहाहूं। ये किस तरह की लव स्ट्डूरी है? है。過去 लव स्ट्डूरी बलॉह एक बच्ची है क्या? जिसे लाइन पसंद हे, तो लाइन के सामने खड़ा कर देखोगे? अब अगर मुझे मौत को मैंने लाइन देखा यकीन हीुह औरहें असली लाइन को देखा पपी अरे मेरी किसमत पूती थी त्हsm intellig तोरी से मुझे नफ्रत हो गई है यह ऐब आने दिदा एक रिद्धिरी ci जांघ में। मुझे यकीन ही होता यकीन ही हो रहा I can't believe it, यार ये मैंने असली लाइन देखा रियल का लाइन राम ने दिखाया मुझे मैंने रियल लाइन देखा मैंने रिसाइट कर लिया है मैं इसे बहुत ब्यार करती हूँ तो पहले मैं ही I love you बोलूँगी मैंने लाइफ में ऐसे एक्स्पीरिंस कभी नहीं किया जानते हो मैं सच कह रहे है क्यामरा को टच मत करो मैं तुम्हारा नाम हो या ना हो मैं तुम सुछ कहना चाहती हूँ तुम सुन रहे हो ना I love you मैंने क्यो दिया मैं क्या करो मैं कितनी खुश हूँ मैं तुम्हारे मुझ से सुनना चाहती हूँ लाइफ लॉंग प्यार करना मुझे नहीं आता वाट रियली जिन्देगी भर मैं तुम से प्यार नहीं कर सकता मतलब मैं कुछी वक्त के लिए प्यार कर सकता हूँ उस हाथसे के बाद उससे सच क्या कह दिया मुझे पता है वो प्यार नहीं करेंगी जब कोई पूछे तुम मेरा साथ निभाओगे तो कहना चाहिए जनम जनम तक निभाओगा तभी तो लड़कियां टिकती है मेरी वाली होगी देख मैं कैसे मैनेज करता हूँ यह हाथ मैं डारलिंग अभी ऑफस पोचे हूँ तुम कहा हूँ वह मैं क्या है ना विक्तरियों होस्पिटल में एक ननी बच्ची को ब्लड डोनेट कर रहा हूँ नाइस बच्ची का नाम पता है क्या नाम है माया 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 हूँ तो स्वेट उफ यू अफ यू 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 ए लव यू तू सुमी निकाल रहा हूँ थोड़ा सा विकनेस फिल हूँ और बाद में कॉल करों गई यहाँ, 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 लव का मतलब है थोड़े जूट, थोड़े एसमेस, दो फाल्टू जोग्स और एक फूल, ऐसा प्यार मैं नहीं करने वाला, मतलब? सच कहकर ही प्यार करूंगा है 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 भागो भागो सब लोग इंजॉइ कर रहे हैं, मैं इसे लड़के के जाल में कैसे फंस गई है जानू है जानू अ… नजाने मेंने कितने मेसेजज़ कियारे, लेकिन तुमने एक कभी रिप्लािय नहीं किया वो मैं थोड़ी टेंशन मे थी, मैं बाद में बात करूओं ठीक है OFF enf önce के अक टेंशन रेलिवर , मैं तुम्हें एक लाइन जोग सुनाता हूं ठीक है ना अब लाई नहीं ए जानू ए अभी सिन जानू एनिवेर वह यू मैं जानू का बॉइफर्ड ओ ओ ओ ओ यह तो मुझे फेमस करके रहेगा अभी सीन हर ए यह कौन था पहले यह बता तू कौन है हाँ ए चिट गाँ हे राम तुम इन सब को जानते हो ना आइनो आइनो मैं गीत हो यह सर्ण तुम किसे ढून रहे हो वह मैं जानू यहां आए ठीक है उसी का दून रहा देखा तुमने पर्षी पता नहीं कहा चले गई सुनो तुमने जानू को देखा करे अभी तू यहीं पर्षी कहा रहा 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 हुआ यहीं पर्षी कि तुमने इसे राया दिखाया वाइल लव है क्या कुछ जवाद है तुम बताओ पहले किसने प्रपोस किया पहले तुमने किया या इसने प्रपोस किया इसने प्रपोस किया मुझे इसने पहले प्रपोस किया मुझे तुमने क्या जबाब दिया और क्या जबाब दीगा रेस्ट आप मैं लाइफ मैं तुम् यहां से कहीं और चले हैं हमें उनसे दूर रहना चाहिए सब्सक्राइब अच्छी लगी बहुत अच्छी है लगता है ग्राफिटी तुम्हें बहुत पसंद है मेरी जिंदगी है क्या सोच रहे हैं फ्यूचर के बारे में वैसे से बनाने में कितने दिन लगते हैं और कितना पेंट लग जाता है हाइट कितनी है क्या बना रहे हैं कितने लोग बना र बहुत साटिसफाक्शन मिल रहा है बहुत समय बाद एक इंसान की तस्वीर बनाई है I'm so happy तुम्हें इंसान के चेहरे पसंद नहीं है क्या वो बहुत फेक हो चुके है समझी तो फिर तुमने मेरी तस्वीर क्यों बनाई जब पहली बार तुम्हें देखा न तुम्हारी आँखों में एक खोशी थी वो मासूमियत दाट फ्रेशनेस सब कुछ सच था टेंशन भी सच है तुम सिर्फ प्यार करती है पर मैं प्यार से प्यार करता हूँ तू तो गई काम से जानू है इसलिए मुझे तुम पसंद हो त और उसके बाद क्या ब्रेक अप करने का मन करेगा और उसके बाद ब्रेक अप करेंगे ब्रेक अप होने तक हैपिली प्यार करेंगे इस खेल में मैं ही मिली तुम्हें तुम सच में ब्रेक अप कर दोगे विश्वास नहीं होता चलो अरे बापरे पता नहीं आगे और क्या जलेगा हाई मधू में विक्टोरिया अंदर कम वह तो हैला यू तो अवियर जानु माई गल्फरेंड जानु ये मधू मेरी एक्स बहुत गट्स है तुम्हें चो अपनी गर्ष्रेंड को मुझसे मिलवाने लिया है इसे विश्वास नहीं कि कुछ दिन बाद में से छोड़ सोचा तुम ही इसे बता दोगी कोई गर्ष्रेंड को एक से मिलवाता है क्या मैं मिलवाता हूँ ये कैसा प्यार है इसे तो इस मुजियम में सजा कर अपना चाहिए तुम इससे प्यार करती हो हाँ नहीं है तो हो जाएगा तुम कितनी भी कोशिश कर लो तुम कुछ भी नहीं कर पाओगी ऐसा है इसका प्यार तुम्हें इसकी खास बात बताओ तुम्हें इतना प्यार करेगा कि दुनिया भूल जाओगी इसके दूर जानी की बात्Fl plugins इसने कभी नहीं भूला पाउगी वेकार सा भणाबना कर ब्रेक अपकर लेताम है जानू कि तुम से मैं बहुत चैलेश फिल कर रहें क्योंकि तुम इसका प्यार मिला यह लेकिन तुमसर बहुंत दलध मैंकि तुम्हें भी सा जाए मेरि reduction कर चला कम हां लेट्स गो है बहुत टेंशन में लग रही हो उससे अलग होने की वजय क्या थी क्योंकि उसके साथ काफी टाइम बिता चुका था ज्यादा टाइम बिताने की वजय से कोई किसी को छोड़ सकता है अब भी यकीन नहीं हो रहा आओ बिना वजय दिया मैं किसी भी लड़ स्टोरीज नाइन लव स्टोरीज नंबर दस पर हो तुम दीरे दीरे तुम तस्वी हो गया वह पिक्चर बाद में देख लेना पहले ये पिक्चर देखो तुमने कभी किसी को किस किया है क्या लेकिन अभी भी मैं फ्रेश हो दिखने में तो तुम एक्स्ट्रा मॉर्डन हो लेकिन सोच अभी भी पुरानी है तुमने इतनी सारी लड़कियों से प्यार क्यों किया मैं बिना प्यार के रहे नहीं सकता इतनी लव स्टोरीज में कोई बेस्ट लवर नहीं है तुमारी लिस में आई, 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 आई लव यू कहलवा थी तो ब्रेक अप कर लिया ओ गाड, ओ गाड, ओ गाड, मैंने फ्यार मागा था, फ्राप्लम नहीं वाउ, six पता है मैं राद बार सो नहीं पाई क्यू? आई लव यू नहीं कहना था, इसलिए ब्रेक अप कर लिया आइ लव यू कहना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन लाइफ लॉंग नहीं कह सकता तुम्हारे हिसाब से आइ लव यू का क्या मतलब? जिंदगी बहुत लंबी है आइ लव यू हमेशा कहने से प्यार नहीं रहता इसलिए मुझे आइ लव यू पर सरा भी भरोसा नहीं है तु किसके चक्कर में पढ़ गई जानू क्या बख्वास गेम है यह बख्वास गेम है? हाँ अब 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 जानता हूं चलो प्यार करें अब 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 शूच गई मैं अभी तो से अपनी फिल्म में खुदी विलन है अग जब तुने उसे सच बता दिया है तो वह तो इसे क्यूं लव करेंगी बता हाई लडकी को फसाना है तो थोड़ा जूट बोलो थोड़े समस हाल्तू के जोक्स और तो मैं बहुत से जूट को थोड़े से सच के सथ मिक्स कर देता हूं इससे वो भी हैपी और मैं तो डेफिनिटली एपी सच्चे प्यार में जूट नहीं बोलना चाहिए मेरा प्यार सच्चा नहीं है हाई माया पी जानती नहीं उससे दोस्ती रखने के लिए मना किया था तुम मानोंगा तुम सही हो अगर तुम अपनी जेगे सही हो तो प्रब्लम नहीं होगी लेकिन वो कैसे अगर तुम उससे नफरत करती हो तो उसकी कोशिश बेकार है तुम उससे प्यार नहीं करोगी वो तुमसे I love you नहीं कहने माला और तुम्हारे कहने को तो सवाली नहीं उड़ता वो बहुत ही डेंजरस है पपी मुझे तो लगता है सेफ रहने के लिए घर पर है नहीं सही होगा येस यार प्लान इस पॉफेक्टली राइट यॉर एबसलूटली राइट तुम्हारे लिए घर सेफ नहीं रहा क्यों तो गई काम से क्या करें मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है हलो किसे मिलना है हाई जानू गर पर है जानू शीज मैं है वो ऐसा ही है सच बोलने की तो बीमारी हो से एक्स्क्यूज मी जानू आ यूदे है अलो पर कोई है अंकल लगता है सब को बुला कर मुझे उपर पहुचा दीगा जल्दी से कुछ करो ना पपी इसमें वह क्या कर साथ आपने तकी लव स्रोरीज देखी है इस सिच्वेश यहां किसले आए बताओ जानू से मिलने जानू से मिलने आए हो या उसकी जान लेने आए हो लवर बॉय पपी चिला रहा है येस आई हट सो मिनी लव स्टोरी पसंद नहीं आई लव स्टोरी कैसी होनी चाहिए कम ओ लेकिन का या इस पोटो को 55-year-s love story 25-year-s love story 18-years-s love story अई लव स्टोरीज येस स्टोरीज तो ठीक हैं लेकिन लव का है वाट वाट अरे टॉकिंग तुम्हें दिखाए नहीं देता ये फैमिली तो प्यार का सागर है और तुम उसमें जहर मिलाना चाहते हो तुम बहुत पापी इंसान हो रहा है पपी कौन है रहा है है अंकल है अंटी अंटी आपकी स्टोरी अधूरी छोड़ दी थी ना पपी सर वही कंटिन्यू कर रहे थे घर आए गेस्ट को तो हमारी लव हिस्ट्री सुना नहीं लग गए सुना नहीं रहा था मैडम दिखा रहा था आंटी आपकी स्माइल बहुत खूबसूरत है देखिए इसी स्माइल से तो इन्हों ने मुझे फंसा लिया था का शीबा अभी भी कहता हूं इस प्यार की कान को खोल सकता हूं पर कभी मिटा नहीं सकता आपके पास तो एक है इसके पास दस है कुछ नहीं डाडी राम को इंपोर्टन अपॉन्मेंट के लिए जाना इसलिए पपी पास असे सब्सक्राइब हैं और यहीं आक देला रहा था अर्जेंट हैं चलो जुल जुल आ इंजब अगर पर आते आते रहा करो शूर अंकल शुर इंवाइड किया है तो यह क्या कर रहा था था फोन नहीं इउठाय तो आ गया इंग भोट मॉनिंग क्या हम बाद में मिल स कि क्या जरुवा थी तुम्हें I hate this love story no no तुम इतना लेट क्यों आए हो मैं दो घंटे से इंतिजार कर रहा हूं तुम अपने लवर से मिलने आयो तो मुझे लगा कि जल्दी आओगे तुम्हें क्या प्रॉब्लम है उदर चलिया सर आए ना सर प्लीज हुआ है मेरी जानों सर सर यह मेरा प्यार है सर बारा साल पूराना प्यार पहली बार उसने इसी पैंसल से लिखा था तो डॉक्तर ने दिया इंजेक्शन काफी कप ओ गोल यह सिर्शें उस्के बारे में उसे पता है क्या नहीं सर क्यों उन्होंने अगर इंकार कर दिया तो मु जोड़ दीजिए और अपने मेरा दिल कुछल दिया दिल कुछला इस पॉसिबल आपने कच्राइश में की फियका ड़स भी ना इसलिए यह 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 जब नहीं है यह सब मेरी आदे हैं सर मारी यादे हैं क्या बुल रहा है यह जानू का पुराना लवर है बारा साल से उससे प् काट रहा है बारा साल का स्ट्रगल है मिस्टर ट्वलियर ओल्ड मजनू यह लव में तुम सीनियर सिटीजन हो चुके हो इसके साथ तुम खुद को कैसे कंपर कर सकते हो मेरे इस भाय का लाव तो बास कुछ दिनों का है और कुछ महिनों में ओवर हो जाएगा लेकिन तुम तो सालों से लगे है भाई मानना बड़ेगा सच कह रहो बिलीव मी इसमें सबर नाम की चीजी महीं है मैं बिकार में आपको लेकर टेंशन ले रहा था आप तो कॉंपटीशन में ही नहीं सर आप तो मेरे पास भी नहीं सकते हैं थैंक्यू क्या गलत का यह उसका कलेक्शन द चला इसका बहुत नाटक है इसके प्यार में मुझे कितना दोड़ना पड़ रहा है इसरा स्लू दोड़ना मैं आ रहा हूँ क्या हूँ बेबी उससे कैसे पीछा चुड़ाँ पप्पी तुम्हें वो मिला कहां था प्यार के फिलोसफी ही पदल दे उसने आ हेट इस लव स्टोरी यूनो दिस तू मच इस तरह जाओगी बेबी बॉय फ्रेंट से मिलने थोड़ी जा रही हूँ ओके अभी बताती हो अब मुझे यहां बुला कर खुद कहां गाइब हो गया वादा करके तुम नहीं आई हो मैं तो आगी ताइम क्या हूआ है ताइम पर नहीं आ सकती हो क्या फोन किया तो उठाया नहीं मेसच किया तो पढ़ना जरूरी नहीं समझा कमसे कम एक सौरी तो कह सथी हो तुम्हें लगारा फाल्ट हो है तुम्हारा इंचिजार करेगा पहले मुझे टाइम पर नहेकशा है सही से बदा बदा जॉया है क्या करें अधुम तुम्हारी खर पर मैं तुम्हारी वांदधाओ को जानता हूं तुमेरी फैमिली को नहीं जानकर भी क्या करूंगी हमेशा थोड़ी साथ रहोंगे फिर अपने आप से बात कर रहे हो नहीं यह से कुछ नहीं कब तक आओगी तुम 11 अब मैं इसकी दीदी और इसके जीजागी से कंप्रेंड करूंगी तब जाके ही सुद्रे काई है हे झाहर कि तुम से मिलने आई हो यह मुझ से मिलने आई हो तुम से मिलने आई हो तो यह क्या पहन कर आई हो क्यूं अपने बऑए Caitlin से मिलने इस तरह और अगे से से बेड़ने के दिए अपटारिये तुम्से एक सवाल करो तुम्हारा प्यार सबसे ज्यादा की तक टिका था? 387 डेज और मिनिम्मम वन दे लेकिन तुम यह क्यों पोछ रही हो अपना फ्यूचर सोच रही थी मिल्कुल पागल हो जानूं मैं सोच रहा हूँ कि तुम्हारे प्यार में क्या क्या कर जाऊं तुम सोच चरहां कि हाँ अलग कब हें पहले प्यार करो बिनावजह हुम अलग नहीं होने वाले तो हमेशा मुझस से जूठ होगी है यहां है हाई डीडी जीजा जी आई हम कुछ नहीं करेंड है वो तो इसली यह कब बनी आना जाने कब तक रहेगी है तो हमारे लिए कॉफी हाँ जरूर हां थांक्यू हाई इनको तो सब कुछ पहले सही पता है कॉफी थांक्यू थांक्यू यह लो देखता हूं अब सच बोलते हैं यह नहीं कहना क्या चाहते हो जी चाची को कॉफी के साथ सिगरेट चाहिए कॉफी मुझे नहीं चाहिए और क्यू नहीं चाहिए कहाना नहीं चाहिए ले जाओ इसे रुखने की जरुवत नहीं रुकू तो क्या कॉफी को मना करने से अच्छा है तुम्हारी सिगरेट को मना करो नहीं मालोगे नहीं मालोगे ना मतलब तुम सोचती हूँ कि सिगरेट के वज़े से कॉफी नहीं पी रहा हूँ सोचती नहीं हूँ मुझे पक का यकीन है अब जब भरोसा ही नहीं रहा तो कोई फैदा नहीं मुझे नॉंसन्स का मेरी बाते नॉंसन्स है देखा तुम अपनी जुबाब कर गभू रहो तो अपस में जगाएने लगे की सब्सक्राइब तुम नो क्यों नहीं रहा हूँ यू शिट आप कौन मैं सिद्नी का पेस्ट लॉयर लेला मुझनु का भी डिवोस करवा सकता है आप इनसे मिल लीजिए डिवोस लेना ही बेड़ा मैं हमेशा आपकी भलाई का सोचता हूं जीजाजी हां भाई तुमसे और क्या उम्मीद कर सकते हैं हम लोग अलग ही करोगे हमें घटिया अदमी की अच्छा इडिया नहीं है जानती हो दीदी और जीजा जी अब तक साथ क्यों है इन्हें अलग होना नहीं आता है तुम्हें इस मामले में बहुत लगी हो करेक्ट टाइम पर ब्रेक अप करना आता है मुझे मेरा बैड लग ही खराब है हेलो गुड नाइट अभी बर्दे जानू अफैर शुरू होने के बाद यह तुम्हारा फर्स बर्दे है हम इसे इस तरह मनाएंगे कि तुम्हें यह हमेशा हमेशा के लिए याद रहे पपी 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 ओ फिन्टास्टिक लव स्टोरी क्या हुआ बेबी आज मेरा बर्द सब्सक्राइब मैं उठने के बाद तुम्हें विश कर देता मुझे जगानी की क्या जरूरा थी मुझे आधी नीन में विश करने के लिए अभी विश किया तुम्हारा बर्दे तो गया पक्का गया वो कह रहा है कल का दिन यादगार बनाएगा नेक्स्ट बर्दे को ब्रे क्या करने वाला है मुझे तो बहुत डल लग रहा है पप् पिंग लगुए प्लीज राम मुझे उज़ाईफसे डल लगता है प्लीज राम मेरी ज़ान तुमने लाइट को हर अंगल से देखा होगा अज इस अंगल से भी देख लो वन्स अगेन अपी बर्दे मेरी जान जा जिन्दगी सिफिए एक बार मिलती है उससे डर कर नहीं जीना चाहिए अब अच्छा लग रहा है ना स्माइल कि जानने काल के कहता है स्माइल करो यहीं तो जिन्दगी है मुझे तुमाइल लिए फुर्बान नहीं कर सकती जानू कैसा लगा मेरा सुप्राइज मसा आया थे लीव मी वेट आम कमिंग लाइफ को खदनाक एंगल से देखकर मेरी तो बैंड बज रही है पपी सो सेड मैंने इतनी सारी लव स्टोरी सुनी है सब समझ में आई पर तुम्हारी स्टोरी पले नहीं पड़ी इस नाट अप तो माई स्टेंडर पपी कहीं उसकी हरकतों से मुझे प्यार ना हो जाए सुनो बेबी अगर तुम्हें डाउट हो रहा है तो डेफिनिटली तुम् वहारे टैड़ी मेरे डाड़े येस यार्ड़े टैड़ी अट आला एख अल्लब सुम्हारी बारा साल का प्यार सैकर्फाइस कर दिया लेकिन किस के लिए जानू के लिए कि जानू के लिए जानू की शादी फिक्रोगे कलनंगेज्वेंट है जानु इस गेटिंग मैरीट सब तुम्हारी वजस है वो तो तुझसे प्यार करती है न फिर ये क्यों कह रहा है किसी और से शादी कर रही है कुछ समझ में नहीं आया तुझे क्या लगता है मुझे भी साक्रिफाइस करना चाहिए यकीन नहीं होता तुम्हारी अच्छानक से एंगेजमेंट हो गई है जो भी हो तेरे डायर ने तुझे बचा लिया दुले को देखा है मैंने एक्दम किलर है वो फैंक गॉड इसी बहाने तुम्हारी रोमैंटिक लाइफ तो शुरू हो गई तुम्हारे फ्रेंड सेरी तुम्हारे फ्रण्द से दरूरी बात करनी है अच्छाना किये पैसला कियू है मुझसे जरूरी बात कर शोड़नी इस बात कर ढड़ हो आपको नांसेंस, यह तुम्हारी गलत फेमी है, ओके, तुम्हें दो मिनिट जानु से मिलकर आता हूं, मुझे जाने दीजिए, यहां प्यार का मतलब है, लाइफ टाइम कमिट्मेंट, और तुम कमिट्मेंट से डरते हो, और जानु यह बाद जानती है, सिर्फ दो मिनिट के लिए ह जीतना चाहे उत्रा मिलो, कुछ नहीं होगा, हे, मिलने दो इसे जानु से, अच्छा है, तो तुम शादी कर रही हो, गुड, अपने बाप से दर के कर रही हो, या फिर मुझ से डर कर कर रही हो, ऐसा नहीं है, तो फिर ये फैसला किसने किया, मैंने, तुम फैसला भी कर ले गोड चॉइस हैंसम है कर लो कर लो मैं बिल्कुल नहीं रोकूँगा लेकिन पहले तुम्हें मेरे सवालों का जवाब देना होगा उसके बाद शादी कर लो तुम उससे अभी शादी क्यों कर रही हो तुमने उसे चुनने का फैसला कैसे किया वो तुम्हें जिन्दगी भर प्यार करेगा इसकी क्या गैरंटी है कमान जवाब दो मैं तुह जवाब देना ज़रूरी नहीं समझती मुझे जवाब देने की जरूरत भी नहीं है बस खुद सोचो तुम्हारे पास इसके जवाब हैं या नहीं अगर हैं तो राम जानु की लाइफ में कभी नहीं आएगा अगर नहीं है तो राम को जानु से कोई जुदा नहीं कर सकता जानु जाओ फैसला कर लो पपी वो भी मेरी तरह सक्रिफाइस करने पर मजबूर है सक् और वो तुम उसे रत्ती भर भी नहीं जानते उसे समझने के कोशिश कभी मत करना तुम अपने आपको भूल जाओगे ज्यादा वक्त नहीं लगा दो मिनिट ही काफी थे प्लीज कंटीनू कीजिये अरे जाएए भाई साब शुब मूरत निकला जा रहा है जाए जाए तुम उससे अभी शादी क्यों कर रही हो तुमने उसे चुलने का फैसला कैसे किया वो तुम्हें जिंदगी भर प्यार करेगा इसकी क्या गैरंटी है खुद सोचो कि क्या तुम्हारे पास इस सवाल का जवाब है अब तक तुमने लवर्स का मजाग बनाया अब हुए तुमना उसे प्यार कर रहे हो ना उसे प्यार करने दे रहे हो कितने बे शरू हो यार फुर अचलो है यह पक्का मर वाए मर गई है है हाई जानु कैसी हो तुम सारा टेंशन क्लियर हो गया ना कौन आया बेटी हम अलो अंकल एक्रिश्णा जल्दी बाहर रहा है बस जानु से कि लिए कि लिए है बहले तो तुने इसकी शादी तोड़ा दी अव इतनी हमत कि यहां गया तेरी भाहिया इससे बात करना कर दो करती थी मुझे इसके लिए तोरने का मतलब यह नहीं कि मैं तुम से प्यार करना शुरू करती थी मैं चिट निकाल के फैसला करती थी, मुझे इसके लिए तुम्हें थैंक्स कहना चाहिए, क्योंकि जिन्दगी का हमसफर कैसा होना चाहिए, कौन होना चाहिए ये नहीं जानती थी, तुम्हारी वज़े से मैं इस हकीकत से वाकिफ हो बाई हूँ, लाइफ लॉंग मुझे हम तीनों तुमसे प्यार करते हैं, तुम हमें से किसे प्रसंद करती हो, यह तुम्हें डिसाइड करना होगा जानू, वैलेंटाइन्स डे के दिन, मैं तुम्हें अपना फैसला बता दूंगी, हाई जानू, हे बॉइस, सॉरी, बिजी तो नहीं हो ना, क्यारी ओन, मैं इस अचैइड कर दूमारी प्रॉबम यह कर भी तुमसे लव करते हैं लेकन के जानू तुमसे लव कर्ति हैं नहीं ना जानू ने तो इसके नाम की सिट भी हार दियूती है, हम्म फिर इसे बड़ा कॉन्देट से लिक थे बड़ा कॉन्देन्स अ वाली है जानू वालंटाइन्स के दिन फैसला सुनाओगी मेरी लाइफ मेरा डिसीजन जिसे चाहिए चुनू वो सब ठीक है जानू पर जिन्दगी भर का प्यार चाहिए थाना तुम्हें उसका क्या वो कैसे डिसाइड करोगी पता कैसे चलेगा तुम्हारे जैसा दू के पा बहुत आसान है तुम फिक्र मत करो में धून लोगी मुझे पता है मुझे क्या चाहिए मैं उसे डून निकालूगी लूनना क्या है यह सामने तो खड़ा है और यह वो नहीं लेकिन क्या उन तीनों में से कोई एक है या फिर वो बिंक शिर्ट वाला या फिर वो ब्लू यह यह बताओ इतने लड़कों में से उस एक लड़के को कैसे डून ओगी उसे ढूनना तो पड़ेगा पपी वना वो जो कह रहा है वो बात सच साबित हो जाएगी वह क्या थी और तुने उसे क्या बना दिया लड़कियों को सोचने का मौका नहीं देना चाहिए यार तुझे अन्ष हो और तो अपटाई आप क्या होगा फोन में से उसने तरह नंबर डिलेट कर दिया होगा थो भी डिलेट ke अबने इन उससे कहो स्टूपिड फैसला है उसने क्या का पपी कहता है तुमने स्टूपिड फैसला किया है वह कहे गा हम मान लेंगे हाँ लेकिन वह कभी जोट नहीं बोलता है कि अन्यूध तुम आखर हो कॉन तुम खुद को समझते क्या हो स्टूपिड हूं और मेरे फैसले भी स्टूपिड है कोई डाउट है तुम्हें रिजेक्ट कर दिया तो आप में स्टूपिड हूँ जानू मुझे एकसेट यॉर्ट करने के बारे में भूल जाओ जिन्देगी भर प्यार करने वाला चाहिए ना हाँ या ना हाँ हाँ जानू, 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 मुझे अपने प्यार पर तुमसे कहीं ज्यादा भरोसा है, मेरी बात समझो, लाव कुछ ही देर के लिए प्यारा लगता है, ठीक जानू, पहले थोड़ी कन्फ्यूजन होगी, दीरे-धीरे समझ जाओगी, तब तक हम तुम्हारे है जनाम, लोक, वो ललका तुम्हें सिर्फ कन्फ्यूज करने की कोशिश कर रहा है, उससे नर्मी से पेश आना ही हमारी सबसे बड़ी गलती थी, कुछ करना होगा, सबख कर दो से कर दो से अल्किन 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 होगी जे कर दो सिर्फ वर से आना मेजना है, जएरे-गल हुआ कर दोड़ी Botton पे भी सेम्ट! अुह बंच Whoo ऐूआ हो रुद esse 일 कर दो वुशी कर दो कर दो दोै regionally कर दोफ प्रुदन वाव गुड शॉट अंकल यह गेम आप ही के लिए बनाई गई है ज्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती आपसे यह उमीद नहीं थी तुम बहुत लग्की हो कि अब तक मेरे सामने खड़े हो बी केरफुल मुझे तो आपकी बातों ने डरा ही दिया अंकल पीछे से वार करना पड़ता है लेकिन क्रिकेट में सामने आते हुए बॉल को मारना पड़ता है जो भी होता है फेस टू फेस जानू से मैं बहुत प्यार करता हूँ अंकल बहुत स्यादा प्यार है आप बच्चे से रन मार चुके हैं आपकी बेटी सेंचुरी वारना चाह क्यों बड़े वही है लड़ाई करने में हमने थोड़ी सी चलबास ही नहीं कर दी जानु जब मुझसे प्यार करने लगेगी तब हम बैठ कर इस पर आराम से बात करेंगे चल दो देखा आपने इसलिए मुझे बाप और बाप का भाई बिलकुल पसंद नहीं हमेशा पंगा कर कर रहे हो यार अगर उससे हम सफर मिल गया तो फिर क्या करोगे अच्छा होगा तब इस बेवकुफ को अकल आएगी है माया तुझे लगता है वैसा तेरा बॉइफ्रेंड है इसलिए हमेशा के दियो कि इससे दोस्ती तोड़ हो ना देखो तुम्हारी बात मानने वाला करो यह पिर्फॉर मात करो अच्छा एडियट एडियोट इमाग फार करती है excuse me boss need any help? I'm fine are you sure yeah I'm fine thank you yeah तो यह संजुन जानु आगे वह तो बहुत हैपी लग रही यार उसे कोई मिल तो नहीं किया हो गया है तो मैं भी कुछ हो जाओंगा हाई जानु हाई सपनों का राजकुमार मिला तुम तो कॉंफिडेंट हो ना कि मुझे नहीं मिलेगा यहां यह बताने नहीं आई हूं कि मुझे कोई मिला है या नहीं मैं तुम्हें यह बताने आई हूं कि दुनिया में प्यार की कोई कमी नहीं है हमारे चारों तरफ हर कोई मुझे भी जिन्दी की बर प्यार करने वाला राजकोमार जरूर मिले गा लेकिन क विलांटाइन से पहले तब मिलेंगाश मुझे नहीं पता लेकिन हाँ मुझे यकीन है जो भी होगा मेरे लिए बैस्ट होगा Clinic Most रिखका कानफ़ीदेंस बहुत पसंदा लेकिन तुम्हें वह इस जरम में तो नहीं मिलेगा तुम तो ऐसा ही का आज भी एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं? पपी, शिल्पा, मेरी फ्रेंड सिल्क, लव में ये लोग सुपर डूपर हिट हैं, पता है? वो सब के सब जूट बोल रहे हैं तुमसे? लव जूटा है? लव जूटा है? मेरा लव जूटा है? हमारा लव जूटा है? Really? How dare you say like that? How the hell man? Please shut up! इसलिए तुम्हारा दोस मुझे पसी माया वो तु पागल है, उसे तुम प्लीज भूल जाओ उसकी इतनी हिंबत मेरा भाई बिल्कुल सही कहता है, तुम अप्री सीखेत पीते हो वो सब तुम्हारे लव स्चोरी का विलन नहीं है, हम सब की लव स्चोरी का विलन है शुट लेव है वेर इस ही? एई जानू क्या हुआ? पूरी ग्यांग लेकर आई हो? तुमने कहा कि हमारा प्यार जूटा है? शुट तुम्हारे प्यार की बात नहीं कि मैंने, मैंने तो जनरल लोगों की बात की क्या हम जनरल में नहीं आते? हमारा तो पहला प्यार है, तो ऐसी बग्वास कैसे सुनके ले सकते हैं? हम मामला सेटल करने आए हैं अरे कुल बेवी सेटल करते है कोई टेंशन नहीं है एक बॉटल ले एक गेम खेलते हैं टूथ और डेर ये बॉटल जिस पर आके रुकेगी उसे टूथ या डेर सिलेक करना हो यानिकी सच बोलना है दिल पे पत्थर रख कर टूथ और डेर तुम मुझे या फिर मैं तुम्हें एक सवाल पूछूँगा चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन सच बोलना होगा सच मतलब सचवाला सच ऊहला है अगर टूथ सिलेक नएดे तो द्र सलेक करना होगा जिसका मतलब तूप से जो कहा जाये वो करना होगा करने का डियर है हमें जानू सच बहुत कड़वा होता है इसमें चाहे तुम जीतो या फिर हार चाहे तकलीफ जरूर होगी इस लिए ज़रा संभाल करें सब्सक्राइब तुम्हें कहां लव कुछ वत के लिए अच्छा है शुरुवात में लव अच्छा लगता है धीरे धीरे वो ट्राफिक में भसे सफर जैसा लगता है अलो यकीन नहीं होता है आरी से बूच लो है मैं यह कंटीजिस डीजिस है चलो रो तुम्हारी भारी टूथ और टूथ ठीक है दो लड़किया तुम्हारे सामने खड़ी है जिनमें से एक कहती है उसे लव चाहिए और दूसरी किस करना चाहती है तुम किसे चुनोगे तो पिंकी के साथ क्या करोगे यहीं सवाल मैं तुमसे पूछा तो मैं कहूंगा इम आल्रेडी इन लॉव एक ठांग का जवाब नहीं दे सकते हैं आए आइसेड लव राइट उसने दो ही ओप्शिन दिये थे हरे चिटवाली बैच तुम तीनों जानू से प्यार करते हो एमाराइट तुम मेंसे अगर किसी एक को जानू चुनती है तो जानू के लिए कुर्मानी देने वाला आशिक कौन होगा तीनों मतलब तीनों जानू को कुर्मान करने को तयार हो प्रपोस करते हैं उससे प्यार कर लोगी क्या अस तक प्यार में तुमने जूट बोला है यह क्या बाटल घूमने से पहले सवाल पूछ रहा हो यह बाटल जिस पर रुकेगी यह सवाल उसी के लिए है पिर से पूछता हूँ, क्या आज तक प्यार में जूट बोला है तेंक गड़, फिर से मैं ही क्यों, पास, पास फेल नहीं, फेस करो, क्विट, मतलब तुम मुझसे प्यार में जूट बोलते आए हो, नो, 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 डूंट से लिक दाट, मैंने बस तुम्हें खुश रखने क बेरे चुटे मोटे जूट बोले होगे में जूट बोला होगा विए फिर से लिए किसी गर्ल्फरेंड या बॉइफरेंड ने अपने लवर को बुरा-भला काहा है घंटे बर फोन पर बात करते वद्सक्राइब कभी ऐसा लगाए कि ये फोन कब कटेगा, लड़कियां अक लेकिन कुछ वाग के लिए डिडियो एवर फिल देट यह विद रॉंग गाय और दे रॉंग गर्ल क्या तुम में से कोई अपना रेलेशन्शिप तोड़ना चाहता है यह गेम रिस्की हो रहा है निकल लो हम् ओके क्वान स्मय यह बॉस नौ लड़कियों से प्यार करना कोई बड़ी बात नहीं यह लेकिन उसे पीछा चुड़ाना बहुत बड़ी बात है यह रेली ग्रेट मुझे अपनी गल्फ्रेंट से दूर जाने का आइडिया दो ना कोई ना कोई रास्ता तो जरूर होगा बॉस जा कर सच बता दो बाप्रे मुश्की ले बॉस इट्स रिलिट्स बताओ तुम्हारी गल्फ्रेंट का नाम क्या है पिंकी यह तुम्से दूर जाने का आइडिया पूछ रहा है नो प्लीज जिस स्पीड से वो आ रही है ना बस उसे संभाल लो अभी मार का लो कल बहुत कु एक्सक्यूस मी अगर तुम चाहो तो एक बार और हो जाए तूथ और टेर डेर स्टार्ट लविग में क्या है अब तुम यहां पर भी इसे तंग करने के लिए क्यों आयो चोड़ो जानू इनकी जूटी बाते सुनकर अपसेट मत हो जा मैं अपसेट नहीं हूं देखो लोग कैसे प्यार में डूबे हुए है वाँ शादी करके खुश भी रहेंगे सिल्को देखो ब्यूरिफु लग एंस्टिल एक्जिस्टिंग मुझे भी पूरा भरोसा है जानते हो इनके प्यार को पूरे सौ दिन हो गए है इन्हें विश करने के लिए यहां थे जैसा तुम सोच रहे हो ऐसा कुछ नहीं पर तुम्हें मुझे विश करना चाहिए लेकिन क्यों हमारे प्यार को भी से बताता हूं जिस दिन उसने प्रपोस किया था उसी दिन मैंने तुम्हें देखा उसके बाद तुम कहीं गायब हो गई कुरा सिद्नी चान मारा फिर वो चिट गेम खेलते वह तुम मुझे नजर आई काश मुझे कभी देखाई जानों कुब सुरत लग रही हो है बहुत तुम्हारे बारे में सुनाई के सच बोलने से नहीं डरते मैंस हीं तुम्हारे बारे में बॉत शुनाए समेंस पर रुमांस कैसे करते हो सिले हां इसके सद्व क्यूं बेज रही है यहां नहीं दो ना तो तुम हमेशा सची बोलते हो लाइक इसा आपूल आरयो है यह को जब शिक्रेट जलाओ के प्लीज सिग्रेट के लिए समंदर बाहर कर आओगे गया ओओ यहीं स्मोग करें सब्सक्राइब था तुब ना, बहुत नौटी है, फोतोग्राफ रो, वाइल लाइफ, वाइल लाइफ फोतोग्राफ रो, लाइफ वाइल ने कही बार, बट्टा राइक पोट्रेट्स, हम्, दो मिनिट के होए, उसका मेसेज भी आ गया, शिट, ओ शिट, मेसेज उसके पास चला गया, यार, क्य कैसे हो गई, पर गया, यार, क्या होए, बोस, रॉंग मेसेज है, मेसेज राइट है, लेकिन रॉंग परसन के पास चला गया, दूसरा ट्रैक है, उसकी बहन होगी, यार, उसकी बहन का तो पता नहीं, लेकिन मेरी बहन ज़रूर बनेगी वो, मेरी कुस तो मदद करो भाई, मुझे लगा तुम उससे प्यार करते हो, तुम तो उससे दोका दे रहे हो, तुम जूट को चुपा सकते हो, यार, सच को नहीं चुपा सकते हो, जो मेसेज वो मुझे बहिशता है, वही से मेसेज वो उससे भी बहिशता है, जी, उसकी तो, सिर्क, सुना सिर्क, सुना सिर्क फोन दो क्या हुआ सिल्क काउन है सपना किसकी बात कर रही हो अपना फोन दो मुझे इनके बीच शाद कुछ मिस अंडरस्टानिंग हुई है करेक्ट है अगर इस मिस की उस मिस के साथ सरा से भी अंडरस्टार्णिंग हो जाए तो सब असान हो जाएगा लाइफ लॉग तुम्हारी भी तो नौ गर्ल्फ्रेंड्स रहे दिए ना पर एक साथ कभी दो नहीं हो इन्हें रोकने के लिए तुम कुछ तो कर सकते हो ना देख दुनिया में ऐसे भी लोग होते हैं यही सच है क्या सच है तुम जो कहते हो थोड़े वग का ही प्यार होता है क्या वो सच है एक दम सच है सही का पूरा कपूरा पागल है लड़किया इस बात पर कभी भरोसा नहीं करेंगी कैसे समझाओं इतने घने अंधेरे में हम बिना क्यों चल रहे हैं कार की हेडलाइट की वजए से हेडलाइट का क्या लोजिक है अगर हम वहां तक चलते रहें जहां तक का रास्ता हेडलाइट दिखाती है तो हमारा सफर बहुत सुहाना होता है मेरा प्यार भी कुछ ऐसा ही है तिर लाइफ लॉंग लब को क्या बोलोगे बताता हूं इतना पास क्यों चला रहे हो इतना पास जाने की क्या जरूरत है एंजोई दे म्यूजिक कर होई दर्रूरत है सब्सक्राइट बसनों अपर हुच्छ द्यूरत सब्सक्राइबर अशनल दर्गर ऐसे हैं अची ना दर्रूरत कि अजर किया आंज अटत्सटाइब 4 दूर्द1 तो जानू मेरे प्यार पर भरोसा करो जैसे हम हमारे कार की हेड लाइट पर करते हैं लाइफ लॉन का मतलब है दूसरे की हेड लाइट पर भरोसा करना वैसे चॉइस तुम्हार ही है सब के सब मुनवख क्यों कर रही है यही होगा इसका जिपादा इनके साथ क्या क्या दिखाल दिखा सकता दिखा मुझे इसस से दूर रहने में हीिव है पता नहीं क्या हो जाए डरती क्यों उंकल गाड़ी में भी तु साथ में चली अंदर बैठी है अब तुम्हें मना तो कर नहीं सकते हैं चलो देखते हैं लेट्स गॉड पापी गाड़ी से उत्रोंगे दर्वाजा तो खोलो मैं जानता था इसके लाइट के फिलासॉफिल लाइट नहीं होगी हैवी होगी आई हेट दिस लाइट लव स्टॉरी इतनी राथ हो गई तुम अब तक सोईने कोई परिशानी है क्या तुम्हें मैं जो चाहती हूं क्या वो मुझे मिलेगा और क्या चाहिए तुम्हें मुझे आप दोनों जैसा प्यार चाहिए आप डैरी आपसे अभी तक उतना ही प्यार करते हैं ना मा राम की तरह सच हर कोई नहीं बोल पाता यह सच है कि हम पहले एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे मेरा मतलब यह नहीं कि अभी हम एक दूसरे से प्यार नहीं करते पर प्यार थीर थीरे कम हूँ ही जाता है जानो जब आप सच्चा ही जानती हैं तो आप अब तक उनके साथ क्यों है मां एक दूसरी के साथ रहने की वज़े से पहले प्यार होता है और फिर बच्चे वज़े बन जाते हैं तुम इतना ज्यादा मत सुचो जाकर सुचो लुच्चोकोव बैदेर रहते हैं जो अवा ने शच्चो को सुचचो के ज़द में इंचिक निचिकर इंचिकर अब सूपब बॉस वाज दो साल में फ्रीडम फाइट कराथा और आपने फ्रीडम थिला ही दिया थिला ही थिला ही थिला हम ऐज़ ठेक इसी भस कुछ नहीं हो सकता देखो लग रहा है वैलेंटाइंस डे हैं कॉलेज के हर लव स्टूरी का दियांड करवादिया तुम नहीं किया भाई तुम्हारी लव स्टॉरी का एंड कैसे करता हूं बस देखते जा आज तो फैसला करके रहेंगे हैपी विलेंटाइंस दी जानु हाई राजिश तुमने दुखा था कि आज तो अपना फैसला सुन होगी सी आई कांट सेक्रिफाइस यू इवन आई कांट सैक्रिफाइस बहु मुझे थोड़ा और टाइम चाहिए एक्स्क्यूज भूले जलबाजी मत करो जरूरी है कि वह आज ही जवाब दे एक बार उसका दिमाग क्लियर हो जाए तो वह जवाब दे देगी तुम कंफ्यूज मत करो इसे आज अपना फैसला करना ही होगा ओके प्लीज जानु जानु देखा क्या हुआ जबर्दस्ति की गई भैस पानी में अब कर लो फैसला असली मुसीबत तू है जा यहां से इसकी लाइफ जानु तुम्हारे पीछे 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 आता रहे हैं और तुम खेलती रहोगी तुमने हमें समझ के क्या रखा है जोकर दिखा दे रहे हैं लोग कि यहां प्यार की बहुत अब भाशान नहीं समझता है जैनु के दिल में तुमेंसे कोई नहीं हूं यहां तक कि मैं भी नहीं हूँ जानता है तुम्हें तुम्हें नहीं होगा यह और भी बहुत लड़कों के साथ गुंती है तुम्हारे जैसी बहुत सारी लव स्टूरीज हैं तुम इसे ही सपोर्ट करोगे ना बढ़िया है बहुत बढ़िया है इस पेचारी को नहीं पता इसे कैसा प्यार चाहिए एक मिनट रुको एक मिनट रुको थोड़ा सा कंफ्यूजन है आखिर इसमें गलत क्या है वो तो बस जिन्दगी भर का प्यार मांग रही है जिन्दगी भर का साथ मांग रही है तुम नहीं दे सकते मैं नहीं दे सकता लेकिन क्यूं अरे बस नहीं दे सकता पताना होगा क्यू जिंकि जिन्दगी भर के प्यार पर भरोसा नहिं है कि तुम्हें भरोसा नहीं ए तो मेरे चोब्दिन दूसरे दिन में औस्टेलिया के लिह निकलने वाला था उस दिन मैंने डि krijो देखा इसका नाम था पूजा इतनी खूबसूरत है कि कोई भी फिदा हो जाए उसकी स्माहिल, उसकी खूबसूर्थी, उसकी मासूमियत मुझे तो पता भी नहीं चला कब मैं उसके प्यार में डिवाना हो गया हे राम, क्या कर रहे हो? प्रोजेक्ट सब्मिट करने के लिए सब एक घंटा बाकी है अलो, एक्स्क्यूज मी, यह क्या? मुझे लगा तुम घर जा रही हो, यहां क्यों आई? घर ही तो जा रही हो यहां से? एक बार फिर से स्माइल करो भी अभी-अभी तॕम कॉलेज में थी ना अपनी फ्रेंड से मिल लें गए थी नाम क्या है फ्रेंड का नाम, फ्रेंड का नाम जानकर क्या करूँ क्या रुगा है लव हो गया है क्या? सिंप्टम्स तो कुछ प nuanced यही है थीक है, no problem, ट्रेन चूटने में अब भी आधा घंटा बागी है, तुम तब तक जितना चाहें लब जिता लो, वाट, राम, सुन भाई, प्रोजेक सब्मिंट करना है, एक घंडे का टाइम है, अरे, आधे घंडे बाद आओंगे, हलो, इस इस नौट जोक, आधे घंडे में क मुंबाई, पता चल गया, मुंबाई पहुशने तक ती स्टेशनों पलुकेगी, टाइम नहीं दे रही हो, कुछ नहीं बता रही हो, प्लीज, नाम तो बताओ, फिर से हसी, तुम्हारा सेल नंबर, कुछ तो बताओ यार, सिर्फ आधा घंटा, अपनी दोस्त का नाम तो ब एंसे क्या कर रही हो, ट्रेन का थाइम हो रहा है, यार, यार, पर मनजिल तो है, मुंबाई, उस परी का शहर, शायद इसलिए ये शहर मुझे हमेशा से पसंदा, टाक्सी, माई एंजिए बाइदा, ये, विला बैग ये कहा पागई चा रहा है, मैं अपनी दोस्त से मिल लेता है, यहां सेल्समेन को एंट्री नहीं है, अरे सब्छाओ यार इसे, पूजा, ज़िए इसे, गोँ What are you doing, oh my God, go are you mad? Go away Go away What are you doing here? I had not had enough for a quarter of a week अटलब लाइफ लॉग पीर चाहिए तुमारी सिस्टर ही यह लटका कॉन है? मेरे ससूर जी कौन हो तुम्हें आपका फ्यूचर दामाद हो तुन्हें हो तु पागल हो गया है क्या सब मुझ पर बोल दिया जो सच है वही का अपनी सच्चाई को पेपर पर लेख और अरे राम देख कौन आया अरे राम वापत आजा मुझे भी लगता है आदा गंटा काफी नहीं है इस पुक के ताला लगे कर कहा चला गया रहे ना राम चल नीचे जा कर लेखे लेखें आचल कमाँ उससे प्यार होने के बाद ये मेरा पहला बर्दे था उसके फोन का मुझे बेसबरी से इंतजार था बिए बिए रहे आज अच्छेंट आने वाला यार फोन आखो हेपी बर्थडे रॉम्ड है कहा हो प्रोजेट खाटम में एक महिना हो गया है क्या करें हो गहां पर भी हो तो हाभी बेदे राम था पिल राम मैं कल राभ लाभ बजे थारी विशका पे सबरी से इंतिसार करा था मैं खोशिश करकर थख लहीं यह हुआ पूजब लेट्स पार्दी यह कर दो यह हम आगे है अएरूपर यह वह अए इस सब्सक्राइब कर दो आलिए भी इसे कोई मैगनेट सिल्ट ऑधार कोई मैगनेट नगाँ आप इस दूपिद इस तो अब समुख का और आप कि अपयाँ अब कर चाल आप आप ए इस टूपिद बोई इस टूपिडोऑ इस टूपिड़ इप ए-पटोब नियू किया इस ग वामेशा मेसेज भीजती रहती है, लेकिन बर्दे के दिन मेसेज करना भूल गई क्या भोलो इसे, कहता हूं भूल गई मुझे वैसे क्या है इस बॉक्स के अंदर, कितना भार ही लग रहा है मलीका ने फिर से मेसेज के आया कि दिखा ना पत्ताव मत्त आया बेश्वचय का है काषश कि वो भी यहां ऊड़ी प्रीजी गर्ल तो अपनी पार्टी फिलिश कर लो क्यों उसके बार मत समेल ले ना इसके चेहरे पर ऐसा एक्सप्रेशन, मैंने पहली बार देखा था राम राम पर उसके बाद वो एक्स्प्रेशन अरे मैंने कई बार देखा जब देखो सिक्रिट पीते रहते हो बहुत हग जताती है कौन है शटा यह बस मेरी फ्रेंड है तो क्या रोज सौ एसे मेस भेजना जरूरी है बहुत अच्छा बनाया है कैसे करते हैं आप यह वाव और यहां पर थोड़ा सा दाक शेट देंगे ना तो वू अल दे बेस्ट यह लीजे पहली बार मुझे लगा कि मेरे पंक काट दिये गए लव यू लव यू टू जब हम इस तरह चलते हैं मुझे बहुत खुशी होती है पर मुझे डर था कि यह खुशी नहीं गम में ना बदल जाए पहली बार मैंने मलीका का मेसेज डिलीट कर दिया पहली बार कुछ शुपाया पहली बार किसी से जूट बोला अलो हाई राम तुम क्या करे हो पढ़ रहा हूं ठीक है पिर पढ़ लो काओ इतनी सीरियस क्यों हो गई मैं तो मजाग कर रहा था पूजा मैं तुम्हारे बारे में सोच रहा था अगर जूट बोलने से किसी को खुशी मिलती है तो सच्छाई की जरूरत किसे है छोटी-छोटी बात है थी लेकिन मैं मजबूर हो गया जूट बोलने के लिए प्रूट बार मुझे वो तीन शब्द बिल्कुल फीके लगने लगे थे यह जुट खात्म होग तुम्हारा रग्यलर ड्रिंक चॉकलेट चिप्स होट फज विद एक्स्टा नाट्स गॉर्ट बस अबीरा है जर्ण फोन देड़े ए जर्ण खेलना है ये सर्ड टू चॉकलेट चिप्स वन होट फज विद नाट्स के सिर्ट इस वैसे बताओ उस लड़की का नाम क्या था लिलिका या मलिका टश्में नहीं हो गया है सचका उन तो पता ही नहीं है बहुत दिनों से मिली नहीं है मुझे बताओ कि कितने दिनों से उसकी मेसेज़ेस डिलीट करे हो तुम मेरे मेसेज़ेस कब से चेक करने लग गई देखो पूझा वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है क्या फरक पढ़ता है मैंने थोड़ा हाई हलो कर लिया तो हाई जान और तुम अपने सभी फ्रेंड्स को कितना प्यार करते हो क्या यह मुझे नहीं बता पूझा समझने की कोश करो वो लोग प्यारी बंदे हैं मेरे बच्पन के दोस्त हैं और वो तुम्हारे फ्रेंड्स मुझे नहीं पसंद अरे क्या हो आम तो मिलने आए इसना मैं बोल रहा हूं इतनी छोटी सी बात पर क्यों हो रही हो जूट बोलना तो में छोटी बात लगती है वाई यो लाइं से तया कर लेता कि यह मेरी जिंदगी भर का प्यार है यह नहीं प्यार ब्यारा होता है खिर्ष बेवकूफ ने कहा ऐसा नहीं था कि हम खुश नहीं थे लेकिन खुशी की बुनियाद जोट पर टिकी थी मैंने ठान लिया था कि चाहे जो हो जाए मैं उसी से प्यार करूँगा लेकिन पता नहीं था ये कब तक चलता रहेगा मॉम और डाट से हमारी शादे की बात मैंने कर ली है ये सुनकर तुम्हें खुछी नहीं हुई सोच रहे हो कि मैंने उनसे साफ साफ कह दिया कि तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो और तुम मेरे लिए कुछ भी कुर्बान कर सकते हो फिर वो ना कैसे कहते तुम्हें कल घर पर इंवाइट किया है लाइफ लॉंग हम लोग ऐसे ही रहे हमीशा प्यार ही करते रहे सारी जिन्दकी ऐसे बिता नहीं होगे इसने तुम्हारी बहुत तारीफ किये कौफी लो इसने कहा कि तुम्हें एक दुसरे से बहुत प्यार करते हो तो हम मना कैसे करते आओ बेटी इसके पास आओ जिन्दगी बर खुश तो रहो कि नएक दूसरे के साथ जवाब देता मैं हुने फिर से छूट बोलता तुमने जवाब नहीं दिया जिन्दगी बर खुश तो रहो कि न एक दूसरे के साथ नहीं जानता है या है जो तुम नहीं जानते ऐसे क्यों कहा तुमने हां मेरे डाट पूछ रहे थे कि तुम मुझसे सच्चा प्यार करते भी हो या नहीं क्या जवाब दूने नहीं जानता नहीं जानते नहीं जानते नहीं जानता नहीं जानता नहीं जानता तुम्हारे साथ मेरे खुश रहने के लिए पता नहीं और कितने जूट बोलने पड़ेंगे मुझे मेरी आदते मेरे दोस्त मेरी होबी इस पता नहीं और क्या क्या साक्रिफाइस करना पड़ेगा अब ऐसी है तो फ्यूचर में कैसी होगी मेरी लाइफ तुमुह ranging फिल जव एम अंधासा रहे रोज मेरा हाथ ऐसे पकड़कर चलती होकुश महसूस है यहां आँकों में देखो आँकों में देखो कहती रहती हो क्या इनमें जड़ा भी प्यार नजर आता है इसलिए जैक कहता है लेकिन यहां से नहीं निकलता यार प्राब्लम क्या है जाना कामकर बागल हो गया लव लाइफ जहनुम हो जाती है अगर उसमें प्यार ना हो नहीं चाहिए मुझे इस तरह साथ रहने से तो अच्छा है कि मैं कहीं डूब कर मर जाओ लेकिन यह नहीं होगा मुझसे अगर आज मैं तुमसे यह सचाई नहीं बया करता तो जिन्दगी भर तुम्हारे साथ जो राम होता वो असली राम नहीं होता आज की बाद नहीं मिलेंगे चली जाओ उससे अलग होते ही मैंने खुद को आजाद महसूस किया लगर को जबर्दस्ति सम्झालने की कोशिष करोगे तो प्रीका पड़ चाता है मैक्स, everything is fine, I'll call you later. All right, that's fine. Okay, thank you. तुमने बिल्कुल सही कहा हमें एक जिन्दगी मिली है उसे जूट बोलकर नहीं जीनी चाहिए वोट याप क्या बख्वास करें मुझे लगा था आप इसे खलट है रहेंगे लेकिन आप इसे सपोर्ट कर रहें मैं पिछले 25 साल से शादी शुदा हूँ और मैं बहुत खुश हूँ जैसा इसने कहां वैसा कुछ नहीं हुआ तुम इससे बोलो हमें बार बार इसमें नाग हसिटे कोई इतने इमानदार इंसान से प्यार कर सकता है क्या पूछो इससे पॉइंट तुम सिर्फ कुछ वक्त के लिए किसी लड़के से प्यार करोगे तो वो तुमसे प्यार क्यों करेंगी इनकी बेटी सच्चाई से वाकिर थी वह जानती थी कि तुम सिर्फ कुछ वक्त के लिए प्यार करोगे फिर भी उसने तुमसे प्यार किया कैसे यार हाई राम हाई जानु हाई यू आइम फाइन शौ या शौ फिनिश हो गई क्या हो जाएगी कली शुरू किया थैंक यू राम जिन्दिगी भर प्यार करने वाला इंसान चाहिए था मुझे लेकिन वो किस तरह से मुझे प्यार करता मुझे नहीं पता था पर अब जानती हूं मुझे तुम्हारी तरह सच्चा प्यार करने वाला चाहिए वाट मैंने जो किया हो सही था हां अच्छा बताओ तुम्हें सिर्फ उस दिन नहीं बचाया मतलब पहले भी कई बार बचाया वाइफ्रेंड डिसाइड करने के लिए मैं चिट निकालने वाली थी और तुम उस गेम में शामिल हो गए और अपने नाम की चिट डाल कर गलत फैसले से बचा लिया लाइफ लॉंग प्यार नहीं ढून कर कुछ वक्त के लिए धेर सारा प्यार करना सिखा कर तुमने फिर से मुझे बचाया तुमसे नाराज होकर मैं शादी करने चली थी आखिर वक्त पर आकर मुझे शादी करने से रोका उस वक्त तुमने मुझे बचाया तुमने सिखाया कि प्यार जितना लंबा चलेगा, उस प्यार में उतना ही जूट शामिल होगा, बहुत सारा धोका शामिल होगा, ये सब बता कर मुझे बचाया, तुम हर बार मुझे बचाती रहे, बस मैं तुम्हें पहले नहीं समझ पाई, जानो, मैंने तुम्हें बचाने की कोशिश नहीं की बस अपने आप से इमानदार रहने की कोशिश की Anyway, तुम समझ गई I'm so happy दुनिया को भूल जाते, बहुत प्यार करते बेंतहा मोहबबद, जैसे किसी नहीं की हो तुम भी यही चाहती हो न? हाँ, राम ऐसी मोहबद जो बेंतहा हो ऐसा प्यार जो मुझे जिंदगी भर मेरे जानू, जानू, जानू प्यार मांगो मुझसे, इतना इतना दे सकता हो लेकिन प्यार पर वक्त की बाबंदी मत लगाओ यार पताए क्यों, क्योंकि प्यार जिंदगी बार नहीं टिकने वाला अगर ये बात मैं भी तुमसे कहूना यकीन मत करना क्योंकि प्यार में सिर्फ दो दिल ही नहीं मिलते दो दिमाग मिलते हैं मेरी आइडियोलोजी तुम्हारी आइडियोलोजी से अलग है मुझे क्रिकेट पसंद है तुम्हें गॉल्फ पसंद है प्लीज राम तो तुम क्या चाहती हो मैं क्या करूँ अगर मैं कहूं कि जिन्दगी भर तुमसे ऐसे ही प्यार करता रहूंगा तो ये मेरा पहला जूट होगा और उसे ब्रेक अप किया क्योंकि मुझे उनसे जूट नहीं बोलना था अगर जूट के सहारे प्यार मांगना पड़े तो मुझे ऐसा प्यार नहीं चाहिए जानू लाइफ लॉंग प्यार इंपॉसिबल है जानू मैं भी चाहता हूं कि ये मुम्किन हो लेकिन जूटे दिला जीने के लिए तयार नहीं प्यार ना हूं तो अलग रहने के लिए तयार रहना चाहिए ओके मैं तुमसे अलग नहीं हो से जानू जानू समझने की कोशिश तो करो जानू फिर से वही प्रोब्लम कि मैं अन्क वहत् learnt आज़कों कुल म Supreme Supreme High heavens भाई कई प्रोबलम है मेरी प्रोब्लम जान दिर्क्तानी है मेरी प्रोबलम अग्यम्मै तुमने दश्य प्यार किया लेकिन तुमने प्रोब्लम और श्यानNu ।ुमने थुमने प्रोब्लम आपीश मेरी कारव किया किसी से बत्तमीजी नहीं किया, किसी को जूट नहीं बोला, किसी को धोखा नहीं दिया सुनो यार, दरसल धोखा तो तुम्हारे साथ हुआ है तुमने जब सबसे प्यार किया तो तुम्हें कोई प्रावलम थी? नहीं ओ तुम जिन्दगी भर एक लड़की से प्यार नहीं कर सकते यह तुम्हारी प्रॉब्लम है जानता फिर तुम्हें इस सवाल का जिन्दगी भर जवाब नहीं मिलेगा तुमने सबसे प्यार किया पें इंतहा महबबत की लेकिन आज तुम्हारे पास क्या है तुम्हारी किय हुई ब्रेक अप कि कहानियों के लावा कुछ नहीं अलग होने के दस कारण है तुम्हारे पास लेकिन साहथ रहने का एक भी कारण नहीं कारण ढूंडने में जिंदगी खराब मत करो लेकिन आज तुम्हारे पास क्या है तुम्हारी की हुई ब्रेक अप की कहानियों के लावा कुछ नहीं, कारण ठोड़ने में जिन्दगी खराब मत करूँ मैरी, है है जुजवल, थैंक्यू अगर प्यार की शुरुआत खुपसूरत होती है, तो अन्त भी खुपसूरत होना चाहिए अगर समुद्र की घहराई जितना प्यार चाहते हो, तो उसमें टूपने से मटरो अगर संभालना सीख जाओ, तो एक लड़की ही काफी है जानुम् मुझे तुम्मारी जरूरत है मतलब मुझसे प्यार हो गया है, कुछ वक्त के लिए, हाँ नहीं तो फिर लाइफलॉंग के लिए पता नहीं लाइफलॉंग प्यार करने के कोशिश कर सकता हो मतलब अब तुम मुझसे जूट बोलोगे मैं जूट बोलूँगा तुम ही ने कहा था लाइफलॉंग प्यार करने के लिए जूट बोलने पर मजबूर हो जाओगे मेरा दिमाग अलग है, तुम्हारा दिमाग अलग है हलो, अब जो कहता हूँ सुनो, मैं जूट नहीं बोलूँगा तुम्हें मुझसे सिंदगी बार प्यार चाहिए था ना, तो अब मैं तयार हूँ कॉंप्रोमाइस तो नहीं कर रहे मैं तुम पर कैसे यकीन करों, तुम पर भरोसा करना कपका चोटी तुम आखिर चाहती क्या हो बस एक उम्मीद, लाइफ लॉंग तुम मुझे प्यार करोगे इस बात की उम्मीद जब मुझे इस उम्मीद पर भरोसा हो जाएगा तब मैं तुम्हारा साथ दोंगी किया अजीब बात है तुभी बताओ इस बात का प्रूफ कोई कैसे दे सकता है क्या इस बार ये प्रूफ कर पाएगा जूट बोलकर प्रूफ कर सकते हो लेकिन सच के साथ नहीं अपने दोस्त की तो बैंट बज गई जूटी एक आप्शन बचा है मैं इसे कन्विंस करू तुमें मुझे क्या करना होगा पूझ भी तुम्ही से रहा हो चै बहुत खा लिया तुमने बताओ क्या करूँ क्या करूँ इस चमच को इसे फ्रेम में लगा कर रखू क्या करो इस चमच का प्लीज बताओ ना क्या करूँ गॉल्फ खेलोगी मेरे साथ तुम्हें लगता है यह गॉल्फ बॉल है हाँ नहीं पपी यह मेरी सिंदगी हो माई आइफ अब बताओ मुझे कहां पहुचाना है वहाँ जो पोल दिख रहा है ना उसके पास एक होल है उसमें डालो नहीं यह तुम्हें खेलना होगा ενए मिरे भाई यू है तू ब्ले वुट तुम क्या कह रहे हो प्यार से परिशान हो चुका हूं कि मैं और कोशिश नहीं कर सकती मुझसे और सहन नहीं होता यह क्या कह रहे हूं मैं और सक्रिफाइस नहीं कर सकता हमें लॉयर चाहिए कि रिष्टा तोड़ रहे हैं आज तक मैंने भी यही किया ब्रेक अप करके सिलूशन निकाला इतना भी नहीं सोचा रिष्टा तोड़ने वाले कोट कानून लॉयर्ज हैं मेरे जैसे बहुत लोग है लेकिन अगर हम इस प्रॉब्लम को प्यार से सुलजाने की कोशिश करें त खुद रास्ता निकालते हैं मैंने हमेशा आपका भला ही सोच है अगर हमें रिष्टा बनाए रखने के लिए कोई वज़े नहीं मिलती तो हमें वो वज़े दूननी चाहिए मैं भी यही कोशिश कर रहा हूं क्या चाहिए तुम्हें क्या चाहिए मुझसे वो जो तुम नह क्या करो समुंदर की गहराई जतना प्यार चाहिए कौन नहीं चाहता मुझे भी चाहिए समंदर की गहराई जतना प्यार लेकिन कैसे बिना जुट बोले वैसा प्यार तेक ही नहीं सकता तुम समझती क्यों नहीं हो दिमाग खराब करके रखा है अगर मैं सच्छे दिल से थ all right let's go guys let's go let's go let's go let's go let's go let's go let's get out of here let's see everybody nice let's go hey beautiful oh come on you want to get off the train right now you want to get off the train you can't get off the train all right just stay with us come on let's have some fun come on be easy be cool calm down hey get back in here hey come on hey come on get back in here no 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 baby you're not going anywhere fish tonight you are not escaping this time he's back boys let her go is he your boyfriend back off hey you what's wrong nahi jong okay a guy got hot like I got hey you oh not like I got yeah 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 झालग घपय तेंग तिक नार इंग करने प्सके ताड़ित कि अज भार आर आर स्वकिप जर स्वकित कि प्लिव इंग! वे झालग इंग वे लाग उड़ित कि अ बड़ इंग! वहाज करेंगा करते हैं हेड, मुझे फ़न लड़की का गुसता है अब जब अबस चाहर के लीड़ी गजये और सिरे इसाट इसाट है अबसको अबसमेक पर है तो दो की लिदितना है थिए लुँट? इसलिए साफ साफ पूछता हूँ लाइफ लॉग तुम उसके साथ प्यार से रह पाओगे या नहीं है यह पताओ जवाब तो और अगर ऐसा नहीं हो सकता तो आज के बाद अपने शकल मत दिखाना मुझे और तुबारा हिम्मत की तो अंजाम क्या होगा यह मैं नहीं कह सकता मुझे आज इसी वक्त जवाब चाहिए नहीं तो चले जाओ इतना क्या सूच रहे यार जा बता दे क्या बता हूं से तूने ही तो यह बात बोली थी अगर तुम सच्चा प्यार करते हो तो मौके का इस्तिमाल करो वरना मौका हथ से निकल जाएगा आज वही अप्लाइकर मेरे भाई अपने रिलेशन्शिप को बचाने के लिए किसी ना किसी दिन तो जूट बोलना ही पड़ेगा और आज वही दिन है उसे बोल देगे जिंदगी पर तो उससे प्यार करता रहेगा वरना उसे खो देगा जा हाँ जा हाँ बोलो बोलो क्या मैंने जो कहा था वही सही है लाइफ लॉंग प्यार नहीं कर सकती है त्षि गैगा अपसे क्या बताया था और यह क्या हो गया क्यों बदलू मैं नहीं बदलूंगा तक एसी हुआ करती थी दोस के प्रपोजल पर भी वाव आउव सो नाइस कहकर चिलाती थी कितनी प्यारी लगती थी कि यह वही शकल है और उस चेट के गेम में बिल्कुल बच्चों की तरह कर रही थी कितनी क्यूट लग रही थी हरो शकल देखो रहां मैंने लायन देखा मैंने लायन देखा कहकर बादल हो गई थी अब इसका फेस देखो कभी मेकप नहीं लगा थी नैच्रल बड़ मारने कर अब अब क्या हुआ और कैसे करूं मैं क्या तुम वही जानू हो लेकिन मेरा प्यार वैसे ही रहना चाहिए नहीं रह सकता मुझे कैस्ट समझ रखा है अगर यही बात है तो इतना सोच क्यों रहे हो तुमें तो एक बहाने की जरूरत है ब्रेक आफ करने के के लिए अब तो इतने सारे बहानी है चोड़ क्योंनी देते मुझे अब मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि मैंने बहानी ढूंदना बंग कर दिया तो अब क्या करोंगे थोड़ा और प्यार करोंगा तो 2L फिर न और प्यार आप वो भी खत्म हो गया तो तो जाकर रिचार्ज करवा लूँगा जिंदेगी भर प्यार करने की कोशिश करूँगा और वो भी खत्म हो गया तो उसके बाद क्या हुआ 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 उसके बाद तो तुम्हें क्या हुआ, किसी भी लड़की से प्यार करना एजी है, प्यार ना करो, तो ब्रेक अप करना और भी एजी है, लेकिन किसी लड़की से जिंदगी बर थोड़ा-थोड़ा प्यार करते रहना, किसी नर्ग से कम नहीं है, क्या यह, स्कूल में जॉब है, ये पैंटिंग हो, इस उस गिर्फिटी。 काफी हो रिखे ही पैसे नहीं ही निकलते ह। फिर क्या फाइदा? ये मेरे लिए है. इससे मुझे खुशी मिलती है. ये मेरे लिए है। रेसाइट कर लो मैं या फैर ग्रफिटी एो ब्रमस्ट को कहती है अब मुझे देख लो, सिग्रेट माना है मुझे, माया ने माना किया है लेकिन अब भी भूग रहा हूँ पार्टी करने के लिए मना कर लखा है देख बोतल लेके घूम रहा हूँ सिर्फ बोलनी का लव क्या है थोड़े से जूट थोड़े समस फालतू के जोक्स और एक फूल मैं तुम्हें बस फोन करने ही वाला था वो जबर्दस्ते मुझे प्रॉब्लम सॉल्व कर वा रहा था सॉल्व हो गया चलो चलते हैं माया किसी के प्यार में प्यार का नाटक क्रना सबसे बड़ा पाप है यह अब तरी समझ में आएगा सच भोलना बहुत मुछिल होता है लेकिन चाहीं जो हो जाए मैं हमेशा सच ही बोलुगा चलो निकलते हैं यह से लेकिन माया इसके कोई खालती नहीं है इससे बहतर लड़का मेरी बेटी के लिए कोई और होगी नहीं सकता है अब यह रिष्टा जोड़े या तोड़े यह है इसकी मर्जी है Come on, let's go Guys अब क्या तुम छोड़ दोगे इसे क्यों छोड़ू सर बजपन से सीखा है नहीं छोड़ूँगा मैं इक चीज समझ गया हूं सर मैं सोचता रहा कि मैं एक लड़की से प्यार करता हूं पर वो एक जूट था वो इसलिए क्योंकि उसे प्यार करने से कहीं स्यादा मैं अपने आप से प्यार करता रहा किसी लड़की से सच्चा प्यार ना करने की वज़े है मैं हूं इसकी वज़े सिर्फ राम यानि मैं हूं जिन्दगी वज़े ढूनने में नहीं बितानी चाहिए अब अब मेरे पास कुर्बान करने के लिए बस एक ही चीज़ बचिए और वो है मेरा एगो मैं लास्ट पेंटिंग आज के बाद फिर कभी ग्रफीटी नहीं करूंगा साचर जीनी ने हैव नहीं कर दो दो इसकी बच्टन यप वी बच्टन यप बच्टन यप वी बच्टन ग्रफ बाटना चाहता हूं अब तुम्हार प्रोग्म क्या है उसे फिर आई लवी कने जाओगे आपके पास कोई और अच्छा इडिया है गिफ्ट दो से गिफ्ट तो पुराना आइडिया है सर कोई बैतर आइडिया बताईए पूल कैसे रहेंगे सब वही देते हैं मैंने कभी नहीं दिये और बच्पन में एक पूल टीचर को दिया था उसके बाद कभी नहीं उसे कौन सा फूल पसंद है प्लीज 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 पता है मुझे बहुत बढ़िया चोटी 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 लव स्टोरी लाइफ लॉंग लव स्टोरी बन जाती है सिर्फ तुम्हारे आइडियाज नहीं आइडियोलोजी भी बहुत बढ़िया अच्छा बताओ थोड़े वक का प्यार सही है जिन्दगी भर प्यार होना चाहिए बॉस